Hello my dear friends, how are you? I hope you fit, fit and fine. Nowadays we are studying about Russian Revolution and Socialism in Europe. Europe में साम्राज्यवाद और रूसी क्रांति। तो लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा कैसे बहुत सारी जो फैक्ट्रीज थी, इंडस्ट्रीज, वो धीरे धीरे बढ़ जाती हैं और उन फैक्ट्रीज में जो शिल्पकार होते हैं, ठीक है, उनकी संख्या और लगभग जो लेबर्स हैं उनकी संख्या 1900 तक लगभग इक्वल हो जाती है। ठीक है, मोस्ट इंडस्ट्रीज, अधिकतर जो इंडस्ट्रीज थी, was the private property of industrialist, जो उद्योगपति थे उनकी निजी संपत्ति हुआ करती थी। Government supervise large factories to ensure minimum wages and limited hours of work. जो सरकार थी वो इसका सुपरविजन करती थी, ठीक है, इसको ध्यान रखती थी कि जो काम करने के घंटे हैं वो निश्चित हों और लोगों को जो न्यूनतम वेतन है, मिनिमम वेजेस है, वो भी मिलता रहे। लेकिन factory inspectors could not prevent rules being broken. लेकिन जो फैक्ट्री इंस्पेक्टर्स थे वो भी जो ये रूल्स बनाए गए थे इनको रोक पाने में असमर्थ हो रहे थे। Could not prevent. In craft units and small workshop, जो क्राफ्ट यूनिट हुआ करती थी और छोटे-छोटे वर्कशॉप हुआ करते थे, the working day was sometimes 15 hour compared with 10 to 12 hours in factories. ठीक है, तो आमतौर पर जो छोटे-छोटे कारखाने हुआ करते थे उसमें जो वर्किंग आवर हुआ करती थी वो 15 घंटे हुआ करती थी। ठीक है, और जबकि फैक्ट्रीज में ये वर्किंग आवर था ये 10 टू 12 आवर्स था। Accommodation varied from rooms to dormitories. जो अकोमोडेशन था, रहने खाने की व्यवस्था थी, ठीक है, तो वो भी मौजूद थी, कमरे उपलब्ध थे, डॉर्मेट्री उपलब्ध थी। Workers were divided social group, जो वर्कर थे वो सोशल ग्रुप में बटे हुए थे। Some had strong links with the villages from which they came. कुछ तो ऐसे थे जिनके अपने जो उनके गांव थे उनसे मजबूत संबंध थे, ठीक है, जहां से वो आए थे, from which they came. Other had settled in cities permanently. और कुछ ऐसे भी थे जो अब शहरों में स्थायी रूप से बस चुके थे। कुछ ऐसे काम करने वाले थे जिनके अभी भी अपने मूल गांव से उनके संबंध मजबूत बने हुए थे, और बहुत से ऐसे थे जिन्होंने अब शहरों में अपना स्थायी निवास बना लिया था।
Workers were divide by skill. जो वर्कर थे उनको स्किल के आधार पर बांटा गया था, उनकी कुशलता के आधार पर बांटा गया था। A metal worker of Saint Peter works recalled metal workers considered themselves aristocrats among the other workers. जो मेटल वर्क था, ठीक है, जिसको हम धातु मजदूर कहते हैं, तो सेंट पीटर्सबर्ग का एक धातु मजदूर था, धातुकर्मी था। तो जो धातुकर्मी थे, मेटल वर्कर्स थे, वो दूसरे वर्कर्स की अपेक्षा कंसीडर देमसेल्फ अरिस्टोक्रेट्स, अपने आप को ऊपर मानते थे, साहब मानते थे। जो दूसरे कर्मी थे, दूसरे मजदूर थे, उनकी तुलना में, ठीक है। सेंट पीटर्सबर्ग का एक धातु मजदूर है, उसने कहा है कि जो दूसरे धातु कर्मी हैं, दूसरे मेटल वर्कर हैं, ये दूसरे मजदूरों की अपेक्षा अपने आप को अरिस्टोक्रेट्स, साहब मानते हैं। Their occupation demanded more training and skill. उनका जो व्यवसाय है, उनका जो ऑक्यूपेशन है, उसके लिए अधिक ट्रेनिंग और अधिक स्किल की आवश्यकता होती थी। Women made up 31% of the factory labour force by 1940. 1940 तक फैक्ट्री में जो फीमेल लेबर हुआ करती थी, औरतें हुआ करती थी मजदूर, उनकी संख्या लगभग कितनी हुआ करती थी? 31%। But they were paid less than men. लेकिन जो उनको वेगेज मिलता था, ठीक है, वो पुरुषों के मुकाबले कम मिलता था। कितना कम? Between half and three quarter of men's wages. पुरुषों की तुलना में आधे से तीन चौथाई तक कम मिलता था। Division among workers showed themselves in dress and manners too. और मजदूरों के बीच जो एक फैसला था, ठीक है, वो किसके आधार पे था? उनकी ड्रेस के आधार पे और मैनर्स के आधार पे उनके बीच एक फैसला था। Some workers formed association to help members in times of unemployment और financial hardship, but such association were few. कुछ ऐसे मजदूर थे जिन्होंने संगठन बनाए जिससे वो क्या कर सके, जिस समय अनएम्प्लॉयमेंट हो जाए या इकोनॉमिकल क्राइसिस हो जाए तो वो एक दूसरे की क्या कर सके, मदद कर सके। ठीक है, help members in time of unemployment और फाइनेंशियल हार्डशिप। जिस समय आर्थिक तंगी आ जाए या बेरोजगारी बढ़ जाए तो इसके लिए उन्होंने संगठन बनाए, लेकिन इनकी संख्या सच एसोसिएशन वर फ्यू, इनकी संख्या बहुत कम थी।
डेस्पाइट डिवीजन, डिवीजन होने के बावजूद, ठीक है, workers did unite to strike works. जो वर्कर्स थे तो वो एकजुट हो जाते थे, काम रोक देते थे, स्टॉप वर्क। कब? When they discharge with employers, जब उनको नौकरी से निकाल दिया जाता था। अबाउट डिसमिसल ऑफ और वर्क कंडीशन, काम करने की जो शर्तें होती थी, ठीक है, कोई शिकायत होती थी तो मालिक जो थे उनको निकाल देते थे। तो अगर किसी मजदूर को निकाल दिया जाता था तो सारे लेबर यूनाइट होकर स्ट्राइक करते थे। तो इतनी सारी भिन्नताएं होने के बाद उनके ड्रेसिंग सेंस के आधार पे उन पे भिन्नताएं थी। जो लेबर थे वो वर्क के अकॉर्डिंग अपने आप को सुपीरियर मानते थे, लाइक मेटल वर्कर्स दूसरे लेबर्स की तुलना में अपने आप को सुपीरियर मानते थे। तो इतना भिन्न होने के बाद भी अगर किसी मजदूर को, किसी लेबर को फैक्ट्री मालिक निकाल देता था तो सारे यूनाइट होकर हड़ताल कर देते थे। These strike took place frequently in the textile industry during 1896-97 and in the metal industry during 1902। जो इस प्रकार की हड़तालें हैं 1967, एट, सॉरी, 1896-97 के बीच में कपड़ा उद्योग के क्षेत्र में, और 1902 में ऐसी हड़तालें जो लौह उद्योग है, ठीक है, उसमें देखने को मिली थी। इन द कंट्री साइड, जो शहर से दूर दराज का क्षेत्र हुआ करता था, या यूँ कहें गांव देहात का क्षेत्र हुआ करता था, peasants cultivated most of the land, ठीक है, तो उस अधिकतर जमीन पे खेती कौन करता था? किसान करते थे। But the nobility, the crown and the orthodox church owned large properties, लेकिन जो बहुत बड़ी बड़ी संपत्तियां हुआ करती थी, लार्ज प्रॉपर्टीज हुआ करती थी, उस पे जो नोबेलिटी हुआ करती थी, सामंत, ऑर्थोडॉक्स एंड क्राउन, राजशाही, इनका चर्च, इन लोगों का कब्जा था, ठीक है। मोस्टली जो दूर दराज के क्षेत्र शहरों पे वहाँ किसान खेती किया करते थे, लेकिन जो बड़ी बड़ी संपत्तियाँ, बड़े बड़े विशाल खंड हुआ करते थे, उन पे चर्च का, सामंतों का या राजाओं का कब्जा होता था। लाइक वर्कर, मजदूरों की तरह पीजेंट्स टू वर डिवाइड, किसान भी बटे हुए थे। They were also डीपली रिलीजियस, ठीक है, तो जैसे मजदूर बटे थे वैसे ही किसान भी बटे हुए थे। और ये कैसे थे? ये धार्मिक स्वभाव के, deeply religious, but except in a few cases, लेकिन अगर हम कुछ केसेस को छोड़ दें, ठीक है, कुछ अपवादों को छोड़ दें, they had no respect for the nobility, तो उनका सामंतों के प्रति, ठीक है, कोई भी विश्वास नहीं था, ठीक है, उनका कोई भी सम्मान नहीं करता था। अगर हम इक्का दुक्का केसेस को छोड़ दें तो जो किसान हुआ करते थे राजा या सामंतों का कोई भी सम्मान नहीं करता था, राजा होगा अपने लिए। Noble got their power and position through their services to the Tsar, not through local popularity. ठीक है, तो जो नवाब थे उनको जो सत्ता मिली थी, ठीक है, उनको जो हैसियत मिली हुई थी वह लोकप्रियता की वजह से नहीं बल्कि जार के प्रति उनकी निष्ठा और सेवाओं के बदले मिली थी। ठीक है, जो जार को उन्होंने सेवाएं दी, उनमें निष्ठा रखी, उसके बदले मिली थी। पॉपुलैरिटी की बदौलत उनको सम्मान नहीं मिला था। दिस वॉज अनलाइक फ्रांस, ये कैसा था? फ्रांस की तरह था। यहाँ उनकी जो स्थिति थी वो फ्रांस के जैसी नहीं थी। Unlike, this was unlike France where during the French Revolution, जहाँ पे फ्रांस की क्रांति के दौरान in Brittany peasants respect nobles and fought for them. ठीक है, उनकी कंडीशन फ्रांस की तरह नहीं थी कि जब फ्रांस में क्रांति होती है, ठीक है, ब्रिटनी में, तो वहाँ के जो लोग हैं, किसान हैं, वो नोबल्स के लिए लड़ते हैं, ठीक है, और उनको बचाने के लिए उन्हें बहुत सारी लड़ाइयाँ भी लड़ी। तो फ्रांस की जैसी कंडीशन जो है वो इनकी नहीं थी। वहाँ उनका सम्मान भी करते थे और उनके लिए लड़ते भी थे, बहुत सारी लड़ाइयाँ भी लड़ी फ्रांस के फार्मर्स ने। In Russia peasants wanted the land of the nobles to given to them, और इसके विपरीत जो रूस के किसान थे वो चाहते थे कि जो नवाब हैं उनकी ज़मीन किसको दे दी जाए, किसानों को दे दी जाए। Frequently they refuse to pay rent and even murdered landlords, इसलिए उन्होंने लगान भी नहीं चुकाया और कुछ जगहों पे तो उन्होंने जो जमींदार थे उनकी हत्या भी कर दी। Even murdered landlords. In 902 this occurred on a large scale in South Asia.
902 में ये जो घटनाएं हैं ये बहुत बड़े स्तर पे हुई, बहुत बड़े पैमाने पे हुई रूस में। And in 905 such incident took place all over Russia. और 905 तक ये जो सिचुएशंस हैं, ये घटनाएं हैं, ये आम तौर पे बहुत बड़े पैमाने पे घटने लगी। Okay, Russian peasants were different from other European peasants. जो रूसी किसान थे ये भिन्न थे, जो दूसरे यूरोपियन किसान थे उनकी तुलना में रूस के जो किसान थे वो भिन्न थे। ठीक है, इन अदर वे, दूसरे तरीकों में, they pooled their land together periodically. ये क्या करते थे, समय समय पे जो अपनी इनकी ज़मीन हुआ करती थी, ठीक है, वो क्या करते थे, पूल्ड करते थे। And their commune divided according to the need of individual families. ठीक है, समय समय पे पूल का मतलब ये कि दूसरे को दे देते थे, मीर जिसको कहते थे उसको सौंप देते थे। ठीक है, तो फिर वो क्या करता था, जो मीर होता था वो ज़रूरत के हिसाब से दूसरे परिवारों को ज़मीन दे देता था। ठीक है, कहने का मतलब कहीं ना कहीं वो मिल बांट के खेती करते थे। तो ये जो रूसी फार्मर्स थे ये दूसरे जो यूरोपियन फार्मर्स थे उनकी तुलना में भिन्न थे। Socialism in रसिया, रूस में समाजवाद। All political parties were illegal in Russia before 1914। 1914 से पहले जितनी भी राजनीतिक पार्टियां थीं रूस में वो सारी कैसी थीं, इलीगल, गैर कानूनी। The Russian Social Democratic Workers Party, एक पार्टी थी जिसका नाम था R S D W P, Russian Social Democratic Workers Party, was founded in nineteen eighteen ninety eight. ठीक है, इसको कब फाउंड किया गया, इसका गठन किया गया नाइनटी सॉरी 1898 में by socialist who respected Marx ideas, एक समाजविद के द्वारा जो मार्क्स के आइडियाज का सम्मान करता था। ठीक है, मार्क्स के विचारों को मानने वाले जो समाजवादी थे उन्होंने 1898 में एक रशियन सोशल डेमोक्रेटिक जो वर्कर्स पार्टी थी, ठीक है, उसका गठन किया। However, because of government policing it had to operate as an illegal organisation. सरकार के जो सरकारी आतंक था उसके कारण इस पार्टी को भी क्या कर दिया गया, गैर कानूनी संगठन के रूप में बदला दिया गया।
It set up a newspaper, mobilise worker and organise strikers. तो इस पार्टी ने क्या किया, एक अखबार निकाला, सेटअप अ न्यूज़पेपर। तो उसने उसमें किया क्या, जो मजदूर थे, लेबर्स थे, ठीक है, उनको क्या किया, यूनाइट किया, संगठित किया, और जो हड़ताल होती थी, स्ट्राइक्स होती थी, ऐसे कार्यक्रम्स को ऑर्गेनाइज किया, organise strikes. Some Russian socialist felt, कुछ जो रूसी समाजवादी थे उनको महसूस हुआ that the Russian peasants custom of dividing land periodically made them natural socialist. कुछ रूसी समाजवादी थे, उनको ऐसा लगता था जो फार्मर्स हैं, पीजेंट्स हैं, तो जिस तरह ये समय समय पे ज़मीन को क्या करते रहते हैं, बांटते रहते हैं, ठीक है, तो उससे क्या पता चलता है कि वह स्वाभाविक रूप से समाजवादी भावना वाले लोग हैं, मीन्स समाज को वो आगे लाना चाहते हैं, समाज में हेल्प करते हैं, तो इनकी जो फीलिंग्स कैसी है, समाजवादी है, ठीक है। Would be the main force to the revolution. So peasants not workers, इसलिए किसान मजदूर नहीं, would be the main force, ये क्या होंगे, मेन ताकत होंगे, मेन फोर्स होंगे of the revolution. And Russia could become socialist more quickly than other countries. तो इसलिए ऐसा सोचते थे कि जो रूस में किसान हैं वही क्या लाएँगे, क्रांति लाएँगे, ठीक है, और बाकी देशों की तुलना में जो रूस है, ठीक है, बिकम सोशलिस्ट, वो सोशलिस्ट बन जाएगा देन अदर कंट्रीज, दूसरे देशों की तुलना में जो रूस है वो जल्दी ही सोशलिस्ट बन जाएगा। Socialist were active in the countryside through the late nineteen century. जो सोशलिस्ट थे, समाजवादी थे, ठीक है, तो वो 19वीं सदी के आखिर में जो रूस के कंट्री साइड क्षेत्र थे, ठीक है, वहाँ वो काफ़ी एक्टिव हो गए, सक्रिय हो गए, एक्टिव इन कंट्री साइड 19वीं शताब्दी तक। They form the socialist revolutionaries party in 1900, और उन्होंने 1900 में एक सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी पार्टी का गठन किया।
This party struggled for peasants rights. इस पार्टी ने जो किसानों के अधिकार हैं, ठीक है, उनके लिए संघर्ष किया। एंड डिमांडेड, और मांग की, that land belonging to the nobles be transfer to the peasants. जमीन जो किसके पास है, नोबल्स के पास है, सामंतों के पास है, वो किसको दे दी जाए, किसानों को दे दी जाए। तो ये जो पार्टी बनी कौन सी, सोशलिस्ट रेवोल्यूशनरी पार्टी, इसने किसानों के जो राइट्स थे उनके लिए संघर्ष किया और मांग रखी जो नोबल्स के पास जमीन है, ठीक है, वो कब्जे वाली जमीन छोड़ के वो किसानों को वापस दे दें। Social Democrats disagreed with socialist revolutionary about peasants. किसानों का जो क्वेश्चन था, ये सवाल था, तो कुछ सामाजिक जो लोकतांत्रिकवादी वर्ग थे वो इनसे सहमत नहीं थे। Social Democrats disagreed with social revolutionary, ठीक है, जो सोशल डेमोक्रेट्स थे वो सोशल रिवोल्यूशनरी जो सामाजिक क्रांतिकारी थे इनसे किसानों के इस मुद्दे पे वो असहमत थे। Lenin felt that peasants were not one united group. Lenin को ऐसा महसूस हुआ, उनका ऐसा मानना था जो किसान है वो यूनाइटेड ग्रुप नहीं है, एकजुट ग्रुप नहीं है। Lenin felt that peasants were not one united group, एक संगठित ग्रुप नहीं है। Some were poor and other rich, कुछ क्या हैं, गरीब हैं और कुछ धनी हैं। Some worked as labourers while other were capitalist, कुछ तो मजदूरों के जैसे वर्क करते हैं और कुछ इसमें पूंजीवादी हैं, कैपिटलिस्ट हैं। हु एम्प्लॉयड वर्कर्स, जो मजदूरों से कार्य कराते हैं। Given this differentiation within them they could not all be a part of socialist movement. ठीक है, तो उन्होंने बताया कि जो इनके आपसी कुछ विभेद है, डिफरेंशिएशन है, ठीक है, इनके चलते, इसके कारण वे जो सभी समाजवादी आंदोलन का हिस्सा नहीं हो सकते। कुछ गरीब हैं, रिच हैं, कुछ ऐसे हैं खुद वर्क करते हैं, कुछ मजदूरों से वर्क कराते हैं, तो ये एक समान नहीं है, तो ये समाजवादी जो आंदोलन है इसका हिस्सा नहीं हो सकते थे। ओके।